राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे कि प्रार्थना में कितनी ताकत होती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत समय पहले की बात है, एक छोटा सा गांव था, उसमें एक किसान अपने बेटे के साथ रहता था। किसान जो कि मृत्यु के बेहद करीब था, मृत्यु से पहले उसने अपने बेटे को बुलाया क्योंकि उसे उसके भविष्य की चिंता थी। किसान ने अपने बेटे को चांदी से सिक्कों से भरा हुआ थैला दिया और कहा कि बेटा, जब भी इस थैले में चांदी के सिक्के कम होने लगें या खत्म हो जाएं तो तुम्हें मैं एक प्रार्थना बताता हूँ, तुम उससे प्रार्थना करना और उसे दोहराना, चांदी के सिक्के फिर से भरने लग जाएंगे। उसने, किसान ने अपने बेटे के कान में चार शब्दों की प्रार्थना कही और वह मर गया। अब बेटा चांदी के सिक्कों से भरा थैला पाकर बहुत ही खुश था। उसने उसे खूब खर्चा पानी और मन मर्जी में वह थैला जो खर्च करने लगा। वह थैला इतना बड़ा था कि उसे खर्च करने में कई साल लग गए, लेकिन वह पैसे की मद में इतना चूर हो गया कि अपने पिता की बताई हुई प्रार्थना को भूल गया। जब थैला के पैसे खत्म हो गए तो बेटे को याद आया कि अरे पिताजी ने तो मुझे प्रार्थना करने के लिए बोला था, लेकिन मैं तो वह प्रार्थना करना भूल गया हूँ। उसने उस प्रार्थना को बहुत याद करने की कोशिश की, लेकिन उसे वह प्रार्थना याद नहीं हुई। अब वह लोगों से पूछने लगा। सबसे पहले वह अपने पड़ोसी के पास गया और उसने अपने पड़ोसी से पूछा कि भाई, कोई ऐसी प्रार्थना तुम जानते हो क्या जिसमें चार शब्द हों? पड़ोसी ने कहा कि हाँ, मैं जानता हूँ, चार शब्दों की प्रार्थना तो मुझे मालूम है। वो चार शब्द यही है, भगवान से हाथ जोड़ो और बोलो ईश्वर मेरी मदद करो। चार शब्दों की प्रार्थना है। उसने सुना और उसे लगा कि शायद यह वे शब्द नहीं थे, कुछ अलग थे, कुछ सुना होता तो हमें जाना पहचाना लगता, पड़ोसी ने कहा। फिर भी वे शब्द उसने बहुत बार दोहराए, लेकिन उसके चांदी का सिक्का नहीं बढ़ा, उसका थैला नहीं भरा। चांदी के सिक्के नहीं बढ़े तो वह बहुत दुखी हुआ। फिर वह एक चर्च में गया और उसने जो पादरी था चर्च में उससे कहा, क्या तुम चार शब्द की प्रार्थना मुझे बता सकते हो? उस फादर ने कहा कि हाँ, ईश्वर तुम महान हो, ये चार शब्द की प्रार्थना हो सकती है।
मगर उस लड़के ने इसे भी काफी बार दोहराया, लेकिन उसके थैले में चांदी के सिक्के नहीं भरे। अब वह बहुत परेशान हो गया, क्योंकि खा कमाना तो उसने सीखा ही नहीं था और पिता ने जो प्रार्थना बताई वह भी उसकी नहीं भरी। अब वह धीरे धीरे मेहनत मजदूरी करने लगा और जो मेहनत मजदूरी से जो उसको कमाई होती उसे उसमें थैले में डालने लगा। लेकिन बार बार उसे फिर भी यही मलाल रहता कि मेरे पिता ने मुझे जो प्रार्थना बताई थी अगर वो मुझे याद हो जाती तो मेरा जो है थैला चांदी के सिक्कों से भर जाता और मेरी जिंदगी सुगम हो जाती। लेकिन उसने कोशिश नहीं छोड़ी। एक बार वह एक नेता से मिला। उसने नेता से कहा, नेताजी, चार शब्द की प्रार्थना आप जानते हो जो कि कारगर साबित हो? नेता ने कहा, ईश्वर को वोट दो, यह प्रार्थना भी कारगर साबित होगी। लेकिन जब उसने इस प्रार्थना को भी काफी बार दोहराया, लेकिन इससे भी कोई फायदा नहीं हुआ। अब वह बहुत उदास हुआ। उसने सभी से मिलकर देखा, मगर उसे वह प्रार्थना नहीं मिली जो पिताजी ने बताई थी। वह उदास होकर घर में बैठा था। तभी एक भिखारी उसके दरवाजे पर आया। उसने कहा, सुबह से कुछ नहीं खाया, खाने के लिए कुछ दे दो। लड़के ने कहा कि बाबा बैठो, मैं भी खाने के लिए लाता हूँ, क्योंकि उसके पिता ने उसे गरीब लोगों की सहायता करना और परोपकार की भावना बहुत अच्छे से सिखाई थी। लड़के के अंदर दान भावना और परोपकार की भावना थी। लड़के ने बचा हुआ खाना जो उसके पास था उस भिखारी को दे दिया। उस भिखारी ने खाना खाकर बर्तन वापस उस लड़के को दिए और ईश्वर से प्रार्थना की कि हे ईश्वर, तुम्हारा धन्यवाद। अचानक वह लड़का चौंक पड़ा और बोला, अरे यही तो वे चार शब्द थे। उसने शब्द दोहराने शुरू कर दिए, हे ईश्वर तुम्हारा धन्यवाद, और उसके सिक्के बढ़ते चले गए। इस तरह उसका पूरा थैला चांदी के सिक्कों से भर गया, क्योंकि वह जितनी भी मेहनत करता उसमें सिक्के डालता और ईश्वर का धन्यवाद करता। क्योंकि इससे पहले जो वह मेहनत कर रहा था लेकिन ईश्वर का धन्यवाद वो नहीं कर रहा था, तो पैसे जुड़ते ही नहीं थे। इससे समझे, उसको समझ आ गया कि उसने जब उसने किसी की मदद की तब उसे वह मंत्र फिर से मिल गया, हे ईश्वर तुम्हारा धन्यवाद। यही उच्च प्रार्थना है, उच्च कोटि की प्रार्थना है, क्योंकि जिस चीज के प्रति हम धन्यवाद देते हैं वह चीज हमारी बढ़ती जाती है। अगर पैसे के लिए धन्यवाद देते हैं तो पैसा बढ़ता है, प्रेम के लिए धन्यवाद देते हैं तो प्रेम बढ़ता है।
ईश्वर के प्रति धन्यवाद के भाव निकलते ही ऐसा ज्ञान सुनने या पढ़ने का मौका हमें प्राप्त होता है। बिना किसी प्रयास से यह ज्ञान हमारे जीवन में उतर रहा है, वरना अनेक लोग ऐसे हैं झूठी मान्यताओं में जीते हैं और उन्हीं मान्यताओं में मर भी जाते हैं। मरने के वक्त ही उन्हें सत्य का पता नहीं चलता, उसी अंधेरे में जीते हैं और उसी अंधेरे में मर जाते हैं। दोस्तों, ईश्वर तुम्हारा है। अगर तुमने पेट भर खाना किया है, खाया है, जो भी कमाया है, इसलिए ईश्वर को धन्यवाद जरूर दो। हे ईश्वर, तुम्हारा धन्यवाद। यह प्रार्थना नहीं शक्ति है। अगर यह चार शब्द आप दोहराना किसी के लिए कठिन बात तो नहीं है। इन तीन चार शब्दों में ईश्वर की बहुत शक्ति छिपी हुई है। ईश्वर तुम्हारा धन्यवाद। ये तीन शब्द भी ज्यादा लग रहे हो तो सिर्फ एक ही शब्द कह सकते हो, धन्यवाद। दोस्तों, ये धन्यवाद आप सबको दो, जिसका भी तुमने किसी ने तुम्हारी मदद की है, या जो भगवान तुम्हारे लिए तुम जो कमा रहे हो, खा रहे हो, जोड़ रहे हो, जो भी तुम्हारे घर में नई चीजें आ रही हैं, जो तुम्हारी सांसें चल रही हैं, तुम नई सुबह देखते हो, सबके लिए धन्यवाद दो। हम जो इस उस ईश्वर को जिसने हमें मनुष्य जन्म दिया, उसमें दो ही बातें हैं। पहली सांसों का चलना, दूसरी सत्य की प्यास। यही प्यास हमें खो प्यास की खोज जो हमें भक्त बनाएगी। भक्ति और प्रार्थना, भक्ति में प्रार्थना होगी, प्रार्थना में आनंद होगा, आनंद में परम आनंद और तेज आनंद होगा। दोस्तों, प्रभु को धन्यवाद दो। और अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल Apni Sanskriti को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। राधे राधे।